अप्लोग जानते हैं आपके इंचल टैरो एक चैनल नहीं एक फैमिली है और जो भी इस फैमिली से जुड़े हूं है उनको तहे दिल से धन्यवाद भगवान जी आपकी सारी विश्चे पूरी करें आपकी लाइफ में खुशाली आए बरकत आए अबंडन्स आए और जो इस अगर नहीं जुड़े हैं नए हैं वो इस फैमिली से जुड़ सकते हैं नीचे सब्सक्राइब बटन दबा के ठीक है यहां पर आपको डेली एनरजी अपडेट मिलेंगी राइट और अगर आपको कोई भी टॉपिक पे किसी भी टॉपिक पे चाहिए कि हां मिलेको यहां प रीडिंग शुरू करने से पहले जो कि एक लव रीडिंग होने वाली है आप अपने पार्टना के बारे में सोच सकते हैं चाहिए आप मैरिड हो रिलेशंचिप में हो या अनकोंपेंस्ट लोव हो ठेक है अप उनके बारे में सोचे उनके साथ बिताय हुए पर लों को देती है पौह कि नियु टक नियु कर दियुशना है घड़्स मेचान tease टककल नियुशना तक क्रिक्शा कैलन कि टक्लिन वन्याकाझस Means है रती है रत्यκι्ण्ट थाच्स emperor the hermit and knight of months guidance is seven of cups I hope cards आपको दिख रहे हो सब अच्छा से ठीक है right give me a second okay so कहानी यहां पर यह है की जो भी लोग यहां पर no context situation में है ठीक है और बात नहीं हो पा रही है उन लोगों के लिए खुशकबरी है बिकाज बहुत जल्दी सर्फ बात भार बारिश आई हो बहुत प्यारब हो समय बहुत जल्दी सर्फ बात ही नहीं होने वाली है अब वो आपसे आकर मिलने भी वाली है ठीक है तो अगर हम देखें कि आपके पार्टनर है कैसे उनकी पस्नालिटी कैसी है तो थोड़े से एरोगेंट टाइप थोड़े से उनको जुकना नहीं पसंद था ठीक है और इको तो है मतलब भई दबूंगा नहीं चाहे कुछ भी हो जाए या दबूंगी नहीं चाहे कुछ भी हो जाए भेशक सारा ब्लेम आप पे क्यों ना डालना पड़े लेकिन वह वाला सीनिया पे रहता था बट अब मैं उस एनरजी में चेंजेस लाते हुए दिख रही हूं क्यूंकि आप वो अपनी गलतियों को भी रियलाईज करने लगे हैं अपनी गलतियों पे ध्यान देने लगे हैं उन पे सोचने लगे हैं और इंप्रूमेंट ला रहे अपने अंदर ठीक है अगर ऐसा था तो कमेंट सेक्शन में मुझे कंफर्म करके बताईएगा ठीक है तूसरी चीज जो आपके पार्टनर की मुझे यहां पर लग रही है कि वो अपने फीलिंग्स को जाहिर नहीं करते हैं मतलब आपका दिल बोलता है कि आपका पार्टनर अपसे कितना प्यार करता है लेकिन जैसे कोई आपको पूछेगा न कि क्या है उन्होंने कभी इतना बोला है कि वो हां सच्च में आपसे इतना ज़दा प्यार करते हैं कि यार ऐसा तो उन्होंने कभी बोला ही नहीं है ऐसे उन्होंने कभी जाहिर नहीं किया ये तो आप जानते हैं आपका दिल जानते है कि वो आपसे बहुत जाधा और शायद आपकी बिना रहे भी न पाई ठीक है लेकिन ह delete feeling कo accept नहीं करते अंदर ही अंदर रखते हैं मतलब एक होता है न कि बंदा जाहिर नहीं कर पा रहे है ठीक है प्याग जाहिर नहीं कर पा रहे है तो यह तो गुछ सा दिखा देगा या मतलब ऐसे कि I am strong like मैं strong ही बनके दिखाऊंगा मैं अपनी कमजोरिया क्यों बताऊं यह strong ही बनके दिखाऊंगी मैं अपनी कमजोरिया क्यों बताऊं यह मैस्कुलिन करेक्टर बहुत जादा लग रहे हैं आपके पार्टनर का whether she is a female और he is a male चाहिए कुछ भी जेंडर क्यों ना हो उनकी मैस्कु कमजोरियों को अपने emotions को जाहिर करना शुरू करतेंगे हाला कि उनके अंदर बहुत जाद emotions हैं बाड़ा जाएगी पूरा समुद्र है emotions का but यह सोचते हैं कि अगर इन्होंने अपनी emotions जाहिर करें तो यह उनकी कमजोरी होगी यह कमजोर दिखेंगे दुनिया के सामने और य जिसले यह कई बार बहुत ज़दा रूर कई बहुत ज़दा हार्श हो जाते हैं हाला कि मुझे बहुत जल्द आप लोगों के पास communication आता हुआ नजर आ रहा है within two days दो दिन के अंदर-अंदर आप लोगों के पास communication आ सकता है और जो मैं देख पारी हूँ यह night of pentacles right बहुत टाइम किया है आप लोगों ने बहुत वेट किया है आप लोगों ने इस communication का इस message का ठीक है जो आपके partner आपको देने वाले हैं साथ की साथ मैं बता दूँ कि यहाँ पर career issue है वो अपने career में stability पाना चाहते हैं तो अपना आधा time career पर देते हैं यहाँ पर मुझे कोई थड़ पाटी नहीं दिखती है या उनका किसी और के साथ failure है या अधा फ्लर्ट करते हैं ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर नहीं देख रहा है बहुत ही पर्म पर्शन है वो ठीक है अगर वो आपके साथ हैं तो वो आपके साथ हैं वो कहीं और इधर उधर मुझे नहीं मार रहे हैं काइंड ओ लेकिन फिर भी आपको time नहीं दे पा रहे हैं फ मुकाम तक पहुचाना चाहते हैं और शायद मुझे लग रहे हैं कहीं न कहीं वो इसमें महारत भी आहसल कर चुके हैं कुछ ना कुछ इन्हों ने किया है अपनी करियर से और महाशाला एक confidence इनको आ गया है ठीक है आपके बाटनर कहीं बहुत दूर भी हो रहते हैं हाँ अब लोग सेम कंट्रीज में ना हो ये भी possibility मुझे नजर आ रही है पानी बहुत जदा नजर आ रहा है यहां पर थीक है में वो किस पानी के पास रहते हो किसी आईलेंड पर रहते हो या पर अगर वो आईलेंड पर नहीं रहते हैं तो कोई स्पास में जील नदी कुछ नग पर आ रहे हैं जब यह अकेले हो जाते हैं तब यह वहां पर जाके बैठ जाते हैं और आपके बारे में सोचते हैं ठीक है और अगर मैं भी देखूं कि आपका क्या हाल है तो आपका हाल आपको ही समझ नहीं आ रहा है confusion है अपने आपको आप कोशिश करते हैं कि मैं खुश रखूं मैं खुश रहा हूँ positive सोच हूँ जो कि कहा जाता है कि आप इतना positive सोचेंगे जितना self love करेंगे जितना inner work करेंगे उतना ही आप अपने reunion के करीब जाएंगे हाना बट साथ की साथ आपके अंदर एक अकेला बंपी है एक खाली बंपी है और जब आप अकेले होते हैं तो आप पो वो miss करने लगते हो एनको और लगता है कि life में क्या कमी है इंट्रोस्फिक्शन करने लगते हो सोचने लगते हो आप अपने खुश्यों पर काम करते हो खुश रहने की कोशिश करते हो अपने पैशन फोलों कर रहे हो सब कुछ कर रहे हो तो लेकिन आप तुखी भी हूँ अंदर सरी आपको समझ नहीं आता कई बार खुदी कि यह क्या हो रहा है तो मैं आपको बता दूँ कि यह सब डिवाइनली गाइड़ेड है ठीक है अचानक हस्ते हस्ते दुखी हो जाना ठीक है ऐसा क्यूं हो रहे क्यूंकि आपका ट्रांस्फोर्मेशन हो रहे है ठीक है आप ग्रो कर रहे हो बहार से अभी तक आपका कुछ दिखाई ना दिया हो में फाइनेशली या मैटेरियलिस्टिक वर्ड में 3D वर्ड में आपको कोई ग्रोथ नहीं दिखाई दियो लेकिन अंदर से आप बहुत ज़दा स्ट्रॉंग ठीक है अपका ट्रांस्फोर्मेशन पीरियड है तो ओड़ा सा पें से आप गुजर रहे हैं यहां पे खाली पंसे अकेले पंसे यहां पे गुजरते हो बज़े नजर आ रहे हैं लेकिन साथ की साथ अपनी एनरजी को मेंटेन कर रहे हैं बरकरार कर रहे हैं यह बहुत अच चलने दो go with the floor ओ ठीक है विकाज यह बहुत अच्छा हो रहे है आप अपने आपको जानेंगे आप जानेंगे कि आपकी अंदर capabilities किया हैं आप कितने माहिर हैं वो सारी चीज़े आप जानेंगे तो रही बात guidance की at last तो मैं बताना चाहती हूं कि इस time चीजों में कोई decision मत ली किना कैसा भी नहीं ठीक है लाइक में वी जैसे आगर आप सोच रहे हैं कि मैं move on कर लूँ तो नहीं क्या मैं बेट कर लूँ तो नहीं हर चीज के लिए मना है कि अब भी आप कुछ decision मत लीजिए because मुझे समझ भी आ रहा है यहां पर कि आप समझ पा रहे हैं कि आपको क्या गड़ना चाहिए एक तरफ सोचते है move on करें लेकिन दिल बोलता है यार उसके बिना जीओ कि कैसी ये वाल हाल है तो अच्छा होगा तो आप कुछ भी मत कुछ भी decide मत करिए ठीक है स आने वाला टाइम मतला नेक्स्ट वीक तक आपके पार्टनों का क्या एक्शन होने वाल है ये गिरह है बट फिर भी में तो बारा से लेना चाहंगी बारिश आ रही है बहुत सोर से आपके पास आने वाल है अगले हक्ते में क्योंकि मैं बोल रही है उनकी बहुत सदा चेंज हो गई है बहुत जादा पहले वो जितना रूर थे जितना एरोगेंट थे अब वो अपने उपर काम करने लगे हैं ठीक है तो यह खुश कबरी है भाई मेरे को तो पाटी चाहिए ठीक है लव लेटर रोजेज एक बहुत प्यारा सा प्रॉपोजल आपके पास आने वाल है बहुत प्यारा और बहुतों के लिए मुझे यह लग रहा है कि आपके पस कोई न्यूव प्रॉपोजल भी आ सकता ह है एक हफते के अंदर ठीक है और अगर ऐसा होता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर आकर बिताएं और बहुत जल्दी राइट लाइफ खुशियों से भर जाईए ठीक है खुशियों से भर जाईए अगर आपके पाटना ने कभी जाहिर नहीं किया था कि आप से कितना प्यार करते है तो अब वो अपनी फिलिंग्स भी जाहिर करेंगे ठीक है और जो नए परसन आएगा यह तो फीलिंग्स जाहिर करेंगा राइट आपके बस ऑप्शिन्स होंगे आने वाले टाइम में भी ऑप्शिन्स रहेंगे तो जरा दिमाग कहल के दिल खोल के देखो ठ क्या आपके लिए क्या सही है क्या नहीं बट खुश रहो नेक्स्ट वीक में आपके पास खुशकबरी और एक बहुत ही प्यारा प्रपोजल आने वाला है अगर आपको रीडिंग पर साइन दाए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और लाइक थो अभी करी देना ठीक है लाइक मुझे सबका चाहिए राइट और कमेंस में लिखके बताए कि आपको आने वाले टाइम पर किस टॉपिक पर रीडिंग चाहिए और और जो भी आप लिखना चाहते हैं आप पे रस्यूनेट करी नहीं करी वर्टेवर इवर इट इस राइट और अफकोर्स बैल इकन बटन दबाना सब्सक्राइब करना मत बूलना और शेयर करें जितना हो सके मिलते हैं कल तब तक के लिए ठेक केर गुडबाई बी हापी बी हल्दी और जञा भूइयर कि यहर खिन दोना सब्सक्राइब करें तक कि लिएक सेयं कोथा जारा सबा जहां करेंव एूद बी है